हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ हरीश और पिछली वाले वीडियो में हमने चर्चा की थी कि क्या आप react native की ऐप के अंदर वीडियो कॉलिंग की ऐप बना सकते हैं और वो भी सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। तो इसका आंसर है यस। तो इसके बारे में हम यहाँ पे आज की वाली वीडियो में डिटेल्स में चर्चा करने वाले हैं। चलिए तो बिना किसी देरी के आज का काम हमारा स्टार्ट कर लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपली मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दी है आपको, उसको यहाँ पे करना है ओपन। तो मैं यहाँ पे ब्राउजर के अंदर उसको ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखो यहाँ पे ये वाली वेबसाइट आपके सामने आ चुकी होगी। तो इस वाली वेबसाइट के अंदर क्या है, ये देखो यहाँ पे इस वेबसाइट का नाम है जेगो क्लाउड डॉट कॉम। तो इस वाली वेबसाइट के अंदर यहाँ पे आपको क्या फैसिलिटी मिल रही है, इस वाली वेबसाइट के अंदर आपको फैसिलिटी मिलती है कि आप यहाँ पे वॉइस, वीडियो एंड चैट की एपीआई यहाँ पे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि ये देखो यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और ये देखो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन है। जैसे कि आपको अगर आपकी ऐप के अंदर या तो फिर वेबसाइट के अंदर यहाँ पे ये सारे फीचर इंप्लीमेंट करने हैं तो मैन्युअली अगर आप यहाँ पे करने जाओगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा टाइम लगने वाला है और यहाँ पे आपकी मेहनत भी यहाँ पे आपको लगेगी। तो सिंपली आपको यहाँ पे टाइम को सेव करने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे तरह तरह के ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, आप यहाँ पे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं इनका। तो चलिए यहाँ पे नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे ये देखो build for developers and build for business. तो स्टार्टिंग के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ पे बिल्ड फॉर डेवलपर्स के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे स्टार्ट बिल्डिंग कर दे। ठीक है, अब यहाँ पे नीचे जाएंगे। ओके, अब ये देखो यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है। यहाँ पे one on one call kit, group call kit, video conference kit, live streaming kit, इसी प्रकार से बहुत सारी यूआई किट आपको यहाँ पे मिल रही है फ्रेंड्स। यूआई किट का मतलब होता है कि वहाँ पे आपको ऑलरेडी कंपोनेंट बना के रखे हैं उन लोगों ने, आपको सिंपली उसको यहाँ पे यूज़ करना है। ठीक है, अब यहाँ पर नीचे जाएंगे और ये देखो यहाँ पे आपको इतनी सारी फैसिलिटी मिल रही है। सिंपली आपको उसके एसडीके को यहाँ पे इंस्टॉल करना पड़ेगा, वो हम आगे देखेंगे। अब ये देखो यहाँ पे तरह तरह के एप्लीकेशन है जो यहाँ पे ऑलरेडी इस चीज़ को यहाँ पे यूज़ कर रही है, आप यहाँ पे डिटेल्स में देख सकते हैं उसको। और ये ये चीज़ यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पे इसको एक्सेप्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे नीचे जाएंगे और ये देखो यहाँ पे है डेवलपर फर्स्ट। तो ये वाला जो भी Source Code है फ्रेंड्स वो यहाँ पे सिंपली सैंपल कोड है। फॉर एग्जांपल ये देखो आप इतनी जगह पे इस वाले एपीआई को यूज़ कर सकते हो। First one is Android, second one is iOS, इसी प्रकार से वेब, फ्लटर, react native हम यहाँ पे देखने वाले हैं react native के साथ। फिर आएगा Windows, Mac OS and Electron. तो आप इस एपीआई का इस्तेमाल सिंपली इतने प्लेटफॉर्म के अंदर कर सकते हैं। हम यहाँ पे react native के अंदर देखने वाले हैं, तो सिंपली मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया है। ठीक है, इसी प्रकार से नीचे यहाँ पे आपको ये तरह तरह के ऑप्शन मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पे क्विक स्टार्ट करना है तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक करो और यहाँ पे आपको पूरा डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो सिंपली आप उसे यहाँ पे रीड कर सकते हो। ये लिंक मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे आप इसे रीड कर सकते हो। अब यहाँ पे मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं। ओके, तो फर्स्ट वन is documentation. ये डॉक्यूमेंटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स। सिंपली इसे कैसे यूज़ करना है उसके बारे में यहाँ पे आपको डिटेल्स में मिल जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन को रिफर करना है। ओके, ये देखो यहाँ पे तरह तरह के इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। आपको जो भी चाहिए सिंपली उसके ऊपर सिलेक्ट करो और आपको यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा। तो सिंपली आप उसे यहाँ पे रिफर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डेमो एप्लीकेशन मिल जाएगी।
ओके, फॉर एग्जांपल ये देखो यहाँ पे आपको एक लिंक मिल रही है, ये देखो यहाँ पे डाउनलोड एपीके के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार से आपको दूसरी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे मिल जाएगी। अब यहाँ पे मेन टॉपिक के ऊपर वापस आते हैं। तो अगर आपको भी यहाँ पे इस वाले प्लेटफॉर्म की मदद से अपने ऐप को डिजाइन करना है, रन करना है, वीडियो कॉल के ऐप को क्रिएट करना है, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे सबसे ऊपर जाएंगे और सबसे पहले तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको कर देना है साइन अप, ठीक है। तो सिंपली साइन अप के बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे इस वाले प्लेटफॉर्म के अंदर आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, तो सिंपली इसके लिए चाहिए होगा आपका एक ईमेल और आपको एक क्रिएट करना पड़ेगा पासवर्ड। ओके, तो सबसे पहले तो यहाँ पे आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, तो सिंपली यहाँ पे डिटेल्स आप फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपनी डिटेल्स फिलअप कर लेता हूँ। ओके, उसके बाद सिंपली यहाँ पे सेंड कोड के ऊपर क्लिक करना है और वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली अपने ईमेल को चेक करना है। वहाँ पे एक कोड आया होगा, उसी कोड को यहाँ पे आपको करना है पेस्ट और लास्ट में यहाँ पे आपको लिख देना है अपना पासवर्ड और लास्ट में यहाँ पे आपको टिक कर देना है यहाँ पे और यहाँ पे स्टार्ट योर फ्री ट्रायल के ऊपर करना है क्लिक। ओके, और ये देखो यहाँ पे आपके सामने एक दूसरा फॉर्म आ चुका है, तो सिंपली आपको इसको भी फिल करना पड़ेगा। सिंपली मैं अपना यहाँ पे डेटा फिल कर लेता हूँ। ओके, और लास्ट में यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर करना है क्लिक। ओके, और ये देखो यहाँ पे नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस प्रकार से आई है। जैसे कि ये देखो यहाँ पे आपको फ्री ट्रायल के अंदर यहाँ पे कितने मिनट मिल रही है, यहाँ पे आपको दस हज़ार मिनट यहाँ पे फ्री ट्रायल के अंदर मिल रही है। तो आप एक हफ्ते के अंदर, सॉरी यहाँ पे एक महीने के अंदर यहाँ पे आप दस हज़ार मिनट का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इतनी मेरे ख्याल से यहाँ पे टेस्टिंग के लिए इनफ है, तो सिंपली आप उसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम फ्री में। चलिए अब यहाँ पे गो टू डैशबोर्ड के ऊपर करेंगे क्लिक। ओके, और ये देखो यहाँ पे ये इसका डैशबोर्ड है फ्रेंड्स, सिंपली यहाँ पे आपके सामने आ चुका है। अब यहाँ पे क्रिएट योर फर्स्ट प्रोजेक्ट के ऊपर आपको यहाँ पे करना है क्लिक, तो सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पे जो भी चाहिए सिंपली आपको उसको करना है सिलेक्ट। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अभी वीडियो कॉल को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जिसके अंदर यहाँ पे लिखा है add one on one and group call to your web और मोबाइल एप्लीकेशन विथ वॉइस और वीडियो कॉल किट। सिंपली, ठीक है, यहाँ पे ये देखो यहाँ पे लिखा है किट, तो सिंपली आपको यहाँ पे इसे चूज करना है। तो आपको यहाँ पे रेडी किट मिल जाएगी इजीली एंड क्विकली, ठीक है। सिंपली मैंने यहाँ पे इसको किया है सिलेक्ट। अब यहाँ पे जाएंगे नीचे, अब यहाँ पे क्लिक करना है नेक्स्ट। ओके, अब यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट का नाम देना है, तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ my underscore calling underscore app, ठीक है। मैंने यहाँ पे सिंपली अपना प्रोजेक्ट का नाम दे दिया है, तो आप भी यहाँ पे अपनी तरह से यहाँ पे नाम दे दो। यहाँ पे स्पेस अलाउ नहीं है, ये देखो यहाँ पे स्पेस दोगे तो यहाँ पे एरर आएगी, तो सिंपली स्पेस की जगह पे यूज करना है अंडरस्कोर। ओके, चलिए अब यहाँ पे नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन है, first one is U I U I kit. अब यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन अवेलेबल है, ये पहला जो है वो यहाँ पे यूआई किट वाला है, तो सिंपली आपको यहाँ पे यूआई किट के साथ जाना है। अगर मैन्युअली बनाना है आपको यूआई तो सिंपली आप यहाँ पे एसडीके के साथ जा सकते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ पे इन लोगों की जो यूआई किट है फ्रेंड्स वो यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन है, तो सिंपली आप उसे यहाँ पे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जाऊंगा यूआई किट के साथ, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टार्ट विथ यूआई किट, और यहाँ पे ये देखो यहाँ पे react native का कोड है, तो ये कुछ इस प्रकार से आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं इसे।
ओके, और ये देखो यहाँ पे अभी क्रिएट हो रहा है तो इसे यहाँ पे क्रिएट होने देते हैं। ओके, और ये देखो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट करेगा। ओके, अब यहाँ पे आपको सिंपली सिलेक्ट करना है कि आपको यहाँ पे जो ऐप क्रिएट करनी है वो किसके अंदर करनी है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं react native, तो सिंपली यहाँ पे फॉर react native के ऊपर करेंगे सिलेक्ट। चलिए, तो अब यहाँ पे नेक्स्ट मेनू आपके सामने आ चुका है। अब यहाँ पे आपको सिंपली सिलेक्ट करना है कि आपको यहाँ पे क्या करवाना है। For example one on one call और ग्रुप कॉल। तो सिंपली मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा वन ऑन वन कॉल। बाद में आप यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं। सिंपली ये देखो यहाँ पे कॉल इन्विटेशन, यहाँ पे इसको ऑन रखना है और ये जो है उसको भी ऑन रखना है। ये बाय डिफॉल्ट यहाँ पे दोनों ऑन होएंगे। अब यहाँ पे ये जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आप एनेबल नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो यहाँ पे पेड वर्जन के अंदर अवेलेबल है। तो अगर आपको यहाँ पे उसको यूज़ करना है तो आपको उसको यहाँ पे परचेस करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जाएंगे नीचे और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है save and start integrate. Okay, और ये देखो यहाँ पे ऐप सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे दो चीज़ आ गई है। First one is app ID और दूसरी है यहाँ पे ऐप साइन। तो आपको सिंपली इसे यहाँ पे स्टोर करके रखना है। अगर स्टोर नहीं करोगे तो कोई बात नहीं, यहाँ पे वापस आप इसे यहाँ पे रीड कर सकते हो, लेकिन ये वाली आईडी और ऐप साइन को यहाँ पे आपको संभाल के रखना है, दूसरों के साथ शेयर नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जाएंगे गो टू एडमिन कंसोल और ये देखो यहाँ पे हमारी ऐप यहाँ पे ऐड हो चुकी है। तो सिंपली इसके ऊपर करेंगे क्लिक। तो इस प्रकार से सिंपली आपको ऐप को क्रिएट कर लेना है फ्रेंड्स। ओके, चलिए अब यहाँ पे इस वाले प्लेटफॉर्म को हमारे ऐप के अंदर इंप्लीमेंट करते हैं, लेकिन वो चीज़ हम यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट के अंदर करेंगे friends. Okay friends, I hope आज की वाली वीडियो में आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.